Hi guys, this is Mitali, welcome and welcome back to my channel. तो गाइस आज मैंने किया हुआ है birthday party makeup look. Guys अगर आपको इस तरह से मेकअप करना है तो प्लीज़ वीडियो को आगे देखिए और जिस तरह से मैंने बताया है उस तरह से फॉलो कीजिए और मेकअप कीजिए। चलिए वीडियो में आगे देखिए।
गाइस आज मैंने स्किन केयर कंप्लीट कर लिया है अपना और मैं स्टार्ट कर रही हूँ मेकअप से। मेकअप का फर्स्ट स्टेप होता है गाइस प्राइमर, और प्राइमर ज़रूर लगा लिया करो गाइस। प्राइमर लगाने से आपके पोर्स मिनिमाइज हो जाते हैं, अच्छा सा बेस मिल जाता है, मेकअप केक ही नहीं लगता है और लंबे टाइम तक टिका रहता है। गाइस नेक्स्ट हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे अपना foundation, और foundation डॉट डॉट कर कर लगाया करो। बारिश का मौसम आ गया है गाइस और स्किन बहुत ज़्यादा चिपचिपी, ऑयल बहुत ज़्यादा निकलता है, इसलिए कम से कम मेकअप कीजिए आप। जिस तरह से मैं डॉट डॉट कर कर foundation लगा रही हूँ, आप कोई cream, BB cream, CC cream या कुछ भी जो भी क्रीम आप यूज़ करते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। और ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ही हम इसे ब्लेंड करेंगे। आप अपने ब्यूटी ब्लेंडर को पानी में अच्छे से गीला कर लें और उसके बाद यूज़ करें। अब हम अपने फेस को कॉन्टोर करेंगे, डायमेंशन देंगे फेस को, पूरा वाइट वाइट ना लगे और पतला नज़र आए, मोटू मोटू सा फेस नज़र ना आए, इसलिए हम अपने फेस को कॉन्टोर कर रहे हैं। गाइस ये मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ इस प्रोडक्ट को और ये मुझे बहुत पसंद आया गाइस। क्रीमी टेक्सचर है इसका और मेरी स्किन पे ये बहुत अच्छे से जा रहा था। ब्लू हेवन के बहुत सारे प्रोडक्ट्स मैंने नए मंगवाए हैं तो मैं उसी से आज मेकअप कर रही हूँ। तो गाइस देख लिए आपने कि किस तरह से हम कॉन्टूर करेंगे और आज सब कुछ एक साथ ब्लेंड करेंगे। गाइस इसी स्टिक में highlighter है जिसका यूज़ मैं यहाँ कर रही हूँ। अपने फेस को हाईलाइट करेंगे, फेस को अच्छी तरह से हाईलाइट करेंगे। गाइस हम जहाँ जहाँ highlighter का यूज़ करते हैं हम इस स्टिक में से highlighter का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया है ब्लू हेवन का ही lip and cheek tint. Guys ये भी मुझे बड़ा ही पसंद आया, बहुत अच्छे से ब्लेंड हो रहा था। गाइस ब्लेंडर की हेल्प से सबसे पहले हम अपना foundation ब्लेंड करेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे ब्लश ब्लेंड किया है और फिर मैंने अपना कॉन्टोर ब्लेंड किया है। ब्लेंडिंग आपको अच्छे से और आराम से करना है, ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है गाइस। मेकअप में ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी होती है। आप आई मेकअप करो, फेस मेकअप करो। देखिए गाइस ये रहा मेरा फाइनल लुक, फाइनल रिजल्ट। मैंने ब्लेंड कर लिया और एकदम नेचुरल लग रहा है गाइस। यहाँ पे मैं मेकअप सेटिंग स्प्रे का यूज़ करूँगी और उसके बाद ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से हम इसे भी सेट करेंगे।
नेक्स्ट मैं यहाँ पे ब्लू हेवन का ही lip balm यूज़ कर रही हूँ गाइस और इसका कलर बहुत अच्छा लगा मुझे। उसके साथ साथ मुझे इसकी फ्रेगनेंस बहुत अच्छी लगी गाइस। लॉन्ग लास्टिंग भी है। गाइस ये लिप्स पर हल्का सा टिंट छोड़ता है और देख सकते हैं आप इसका कलर। नेक्स्ट मैं यहाँ पे अपना आईब्रो फिल करूँगी, जिसके लिए मैंने स्पूली ले ली है और उससे मैं थोड़ा सा आईब्रो को कोम कर रही हूँ। नेक्स्ट मैं यहाँ पे Eyebrow gel ले रही हूँ गाइस और ये Eyebrow gel सबसे सारे प्रोडक्ट्स में मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया है Eyebrow gel, क्योंकि मुझे हमेशा से ही नेचुरल अच्छी लगती है अपनी आईब्रो और ये एकदम नेचुरल लग रहा था और टाइम भी बच रहा था गाइस, बस फटाफट से आपकी आईब्रो फिल हो जाएगी इससे। उसके बाद मैं फिर से इस फुली की हेल्प से कोम करूँगी और देखिए गाइस ये हो गया फटाफट से हमारा आईब्रो फिल। नेक्स्ट हम करेंगे अपने फेस को सेट। तो यहाँ पे मैंने कॉम्पैक्ट लिया हुआ है और कॉम्पैक्ट की हेल्प से मैं अपने बेस को सेट कर रही हूँ। आप चाहें तो लूज़ पाउडर भी ले सकते हैं। आपको लूज़ पाउडर या कॉम्पैक्ट पाउडर जो भी पसंद हो आप उसके साथ अपना बेस सेट कर सकते हो। गाइज़ यहाँ पर हमारा बेस हो जाता है रेडी, फेस मेकअप हमारा कंप्लीट होता है और अब हम करेंगे eye makeup start. Eye makeup के लिए मैंने यहाँ पे लिया हुआ है वाइट कलर का आई शेडो, जिसे मैं फुल लिड पर यूज़ करूँगी। वाइट कलर को अच्छी तरह से ब्लेंड करेंगे, दोनों आईज़ में अच्छी तरह से ब्लेंड करके उसे सेट होने देंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा डार्क पिंक कलर यूज़ करूँगी और इसे मैंने आउटर वी पर प्लेस किया है। देखिए थोड़ा थोड़ा डिपॉजिट करना है, प्लेस करना है और उसके बाद आपको ब्लेंड करना है। एकदम से ब्लेंड मत करने लगा करो, पहले जहाँ पर भी आपको प्रोडक्ट लगाना है वहाँ पर लगाओ और उसके बाद धीरे धीरे ब्लेंड करो। ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है गाइस, ब्लेंडिंग बहुत आराम से और अच्छे से किया करो, नहीं तो मेकअप इधर उधर हो जाएगा। और ब्लेंडिंग इसलिए ज़रूरी होती है गाइस क्योंकि आपके कलर्स जो होते हैं आई शेडो के वो अलग अलग नज़र नहीं आने चाहिए, कोई भी लाइन नज़र नहीं आनी चाहिए। तो देखिए कि मैंने यहाँ पे अपने आई बॉल पर इसे यूज़ नहीं किया है, ठीक है। आई बॉल हमारा अभी खाली है। आपको करना है ब्लेंड, ब्लेंड एंड ब्लेंड। अच्छी तरह से ब्लेंडिंग कीजिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे बेबी पिंक कलर लिया हुआ है और उस बेबी पिंक कलर को मैंने क्रीज से थोड़ा सा नीचे की तरफ में यूज़ किया है और आउटर वी पर भी यूज़ किया है। हल्का सा हमने क्रीज से नीचे की तरफ बेबी पिंक को यूज़ किया है।
गाइस वही बेबी पिंक कलर को हम अपने लोअर लेस लाइन पर भी यूज़ करेंगे और फुल यूज़ नहीं किया है, मैंने हाफ में यूज़ किया है। हाफ आई में मैंने बेबी पिंक कलर का यूज़ किया है। उसके बाद यहाँ पे मैं एक शिमर शेड ले रही हूँ और ये एकदम pink, natural pink, baby pink, क्या बोलूँ मैं इसे, लेकिन बहुत प्यारा पिंक कलर है गाइस ये। और इसे मैंने अपनी आई बॉल पर यूज़ किया है। आई बॉल पर यूज़ करने के बाद मैंने यहाँ पे इनर कॉर्नर पर यूज़ किया है और इनर कॉर्नर पर यूज़ करने के बाद मैं लोअर लेस लाइन पर इनर की तरफ से मिडल तक इसे यूज़ करूँगी। आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने यूज़ किया है। अब मैं अपनी लेसेस कर्ल करूँगी। गाइज़ ये मुझे बड़ा ही पसंद है, मेकअप में ये पार्ट मेरा फेवरेट है। अपनी लेसेस कर्ल कर लो और बस हो जाता है आपका काम। आंखें मुझे बड़ी प्यारी लगने लगती है अपनी। यहाँ पर मैं ब्लू कलर का काजल लगा रही हूँ और इसे मैं थोड़ा सा लाइनर की तरह भी यूज़ करूँगी, हल्का सा। गाइस मैंने यहाँ पे लिया था ब्लू काजल, जिसकी हेल्प से मैं लाइनर भी लगा रही हूँ। तो हम उसी काजल की हेल्प से लाइनर ड्रॉ करेंगे, पतला पतला सा ड्रॉ करेंगे, क्योंकि मोटा लाइनर मेरी आंखों में अच्छा नहीं लगता है। मैं हमेशा काजल की हेल्प से ही हल्का सा लाइनर लगा लेती हूँ और उसे स्मज कर देती हूँ। एक स्मचर ब्रश की हेल्प से आप स्मज कर सकते हैं, जिस तरह से मैं कर रही हूँ उस तरह से करिए। अगर आपकी आंखों में भी लाइनर अच्छा नहीं लगता ना तो इस तरह का लुक क्रिएट करके देखिए, आपको अच्छा लगेगा। गाइस यहाँ पे मैंने Mascara ले लिया है और Mascara आपको आराम से लगाना है। Mascara लगाते हुए जल्दबाजी ना करें, नहीं तो आपका Mascara आंखों के आसपास फैल सकता है। नेक्स्ट हम ले रहे हैं यहाँ पे लिप टिंट, जिसे मैंने ब्लश की तरह भी यूज़ किया था और ये मुझे बड़ा ही पसंद आया है क्योंकि ये ट्रांसफ़र नहीं हो रहा था, कुछ देर में ये सेट हो जाता है और आप देख सकते हैं इसका कलर। गाइस मैं अब लगा अपना ले रही हूँ इयररिंग्स और हेयर स्टाइल मैंने बना लिया है। बहुत अच्छा हेयर स्टाइल बनाना मुझे नहीं आता है, लेकिन जो भी आता है वो आपके सामने है। इयररिंग्स पहनते ही हमारा लुक हो जाएगा कंप्लीट।
सो गाइस ये रहा मेरा फाइनल लुक। गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि जल्दी जल्दी से हमारे सब्सक्राइबर्स बढ़े आए गाइस। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो गाइस। साइड में बेल बटन है उसे भी प्रेस करो ताकि आप मेरे किसी भी वीडियो को मिस ना करें। Bye guys.